दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड के तिहत्तर फीसदी युवा चाहते हैं 2016 से पहले वाली नियोजन नीति पर हो शुरू नियुक्ति। झारखंड की hemant soren सरकार में बनी नियोजन नीति को झारखंड हाईकोर्ट ने असंवैधानिक करार घोषित करते हुए रद्द कर दिया। इसके बाद झारखंड में एक बार फिर नियोजन नीति विहीन हो गया। युवाओं में इसे लेकर काफ़ी आक्रोश भी देख-, देखने को मिला। वहीं राज्य सरकार ने युवाओं से नई नियोजन नीति का वायदा किया। राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने के लिए सात लाख तैंतीस हजार नौ सौ इक्कीस युवाओं से सरकार ने राय ली है। इसमें से तिहत्तर फीसदी युवाओं ने कहा है कि साल 2016 से पहले की जो नियोजन नीति थी उसी के आधार पर नियुक्ति शुरू की जाए। केंद्रीय कर्मचारियों का बयालीस प्रतिशत होगा डीए, मार्च के महीने में मिलेगी गुड न्यूज़। केंद्रीय कर्मचारियों को मार्च के महीने में गुड न्यूज़ मिलने वाली है। दरअसल केंद्र सरकार कर्मचारियों के महंगाई भत्ता यानी डीए और महंगाई राहत डीआर पर फैसला लेगी। ऐसा माना जा रहा है कि होली से पहले सरकार कैबिनेट की बैठक में फैसला लेगी। सरकार डीए और डीआर में चार प्रतिशत की वृद्धि कर सकती है। ऐसा होता है तो भत्ता और राहत मौजूदा के अड़तीस प्रतिशत से बढ़कर बयालीस प्रतिशत हो जाएगा। इससे एक करोड़ से अधिक कर्मचारियों और पेंशन भोगियों राहत, जी हाँ, पेंशन भोगियों को राहत मिलेगी। मीडिया की खबरों को माने तो केंद्र सरकार 18 महीने के डीए बकाया पर भी विचार कर सकती है। झारखंड विधानसभा में उठा एसटी एससी सीटों को भरने का मुद्दा। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के दूसरे दिन सदन में रिजर्वेशन कोटे की नौकरियों को साजिश के तहत रिक्त छोड़ने और बैकडोर से उन खाली सीटों को भरने का मामला उठा। कांग्रेस विधायक राजेश कच्छप, इरफान अंसारी और नमन विक्सल कोंगाड़ी ने कहा कि एसटी एससी के लिए रिजर्वेशन कोटे की नौकरियों को साजिश के तहत अनारक्षित कोटे के अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है। कहा कि संविधान की धारा सोलह चार बी में प्रावधान है कि अगर किसी वर्ष आरक्षण कोटा नहीं भरता है तो अगले साल की नियुक्ति में बैकलॉग को भरा जाएगा। अगले वर्ष अगर बैकलॉग पचास फीसदी से अधिक हो जाता है तो नियुक्ति, जी हाँ, नियुक्ति अनिवार्य रूप से करना होगा। लेकिन कई विभाग यह कहकर आरक्षित कोटे के पद खाली छोड़ दे रहे हैं कि उन्हें योग्य अभ्यर्थी नहीं मिला। बैकलॉग से भी उन पदों पर नियुक्ति नहीं हो रही। धीरे-धीरे उन खाली पदों पर बैकडोर से बहाली की जा रही है। उन्होंने सरकार से इसकी उच्च स्तरीय जांच कराने और दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई करने की मांग उठाई है।
ताजिकिस्तान में फंसे झारखंड के मजदूर लौटेंगे वापस। दो महीने से अधिक ताजिकिस्तान में फंसे झारखंड के प्रवासी श्रमिक अपने झारखंड लौटेंगे। अधिकारियों ने बताया कि पहले चरण में फंसे 35 श्रमिकों में से 22 वापस आएँगे, जबकि बाकी लोग टिकट बुक होने के बाद वापस आएँगे। श्रमिकों ने सोशल मीडिया के माध्यम से परिवार के सदस्यों के साथ बातचीत करते हुए आरोप लगाया था कि एक कंपनी ने उन्हें इलेक्ट्रिसिटी लाइन बिछाने में लगाया था। उनके पासपोर्ट जब्त कर लिए गए, उन्हें खाने को भी पर्याप्त भोजन नहीं दिया गया, पैसे भी बिल्कुल नहीं दिए गए। बताया गया कि ताजिकिस्तान में फंसे 35 श्रमिकों में से 22 झारखंड लौट रहे हैं, जबकि शेष टिकट लेकर लौटेंगे। बाद में मुख्यमंत्री hemant soren ने राज्य प्रवासी सेल के एक ट्वीट को रीट्वीट किया, जिसमें कहा गया था कि ताजिकिस्तान में भारतीय दूतावास से उनकी सुरक्षित वापसी के लिए संपर्क किया गया था। 31 मार्च के बाद बेकार हो जाएगा पैन कार्ड। अगर आपने भी आधार कार्ड और पैन कार्ड को अभी तक लिंक नहीं कराया है तो जल्द ही अपना पैन कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। जी हाँ, 31 मार्च से पहले सभी पैन धारक जो छूट श्रेणी में नहीं हैं, उन्हें अपने पैन कार्ड को आधार से जोड़ना है। ऐसा नहीं करने पर आपका पैन कार्ड 1 अप्रैल से डीएक्टिव हो जाएगा। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी सीबीडीटी ने सलाह दी, देरी न करें, इसे आज ही करें। आयकर विभाग द्वारा एक एडवाइजरी में कहा गया है कि आयकर अधिनियम 1961 के अनुसार सभी पैन धारकों के लिए यह अनिवार्य है जो 31 मार्च 2023 से पहले अपने पैन को आधार से लिंक करने के लिए छूट की श्रेणी में नहीं आते हैं। 1 अप्रैल 2023 से अनलिंक किया गया पैन निष्क्रिय हो जाएगा। दरअसल असम, जम्मू और कश्मीर और मेघालय राज्यों में रहने वाले व्यक्तियों को छूट श्रेणी में शामिल किया गया है, जैसा कि केंद्रीय वित्त मंत्रालय द्वारा मई 2017 में जारी एक अधिसूचना में कहा गया है। 1961 के आयकर अधिनियम द्वारा परिभाषित अनिवासी होने के नाते पिछले वर्ष में किसी भी समय कम से कम 80 वर्ष का होना और भारतीय नागरिकता नहीं होना। बड़ी खबर है, दिल्ली उच्च न्यायालय ने अग्निपथ योजना को ठहराया सही। दिल्ली उच्च न्यायालय ने केंद्र सरकार द्वारा लाई गई अग्निपथ योजना को सही जी सही ठहराया है। केंद्र सरकार की योजना के खिलाफ उठाई गई चुनौतियों के संबंध में 27 फरवरी 2023 को हाईकोर्ट द्वारा फैसला सुनाया गया था, जिसमें दिल्ली हाईकोर्ट ने अग्निपथ योजना को चुनौती देने वाली और उस पर सवाल उठाने वाली सभी याचिकाओं को खारिज कर दिया है। बता दें कि अग्निपथ योजना 2023 से जुड़े मामले की सुनवाई चीफ जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा और जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद ने की। केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर उच्च जी हां दिल्ली उच्च न्यायालय ने 15 दिसंबर 2022 को सुनवाई की।
दिसंबर की सुनवाई के दौरान दिल्ली हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था और संबंधित पक्षों को 23 दिसंबर तक शीतकालीन अवकाश के लिए अदालत बंद होने से पहले अपनी दलीलें दाखिल करने को कहा था। फोर्टिफाइड राइस को प्लास्टिक समझ डर रहे लोग। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल को पत्र लिखकर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के पीडीएस यानी सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत आपूर्ति लाभार्थियों के एक वर्ग के बीच चावल को लेकर मन में पैदा हुई आशंकाओं पर ध्यान देने की बात कही है। प्रधान ने पत्र में लिखा कि पीडीएस कार्यक्रम के तहत आपूर्ति किए गए चावल को लेकर लोगों में डर और आशंका के बारे में कोरापुट के लामातापुट, बालासोर के सदर ब्लॉक और ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले के बड़ा बाहल में मीडिया में कुछ परेशान करने वाली खबरें आ रही हैं। वर्तमान में उन्हें जो चावल मिल रहा है वह उस चावल से अलग है जो उन्हें पहले पीडीएस दुकान में मिलता था। पत्र में लिखा गया है कि लोगों ने बताया कि चावल के कुछ दाने पानी में भिगोने पर तैरते हैं और पकने पर जी हाँ बहुत सफ़ेद और चिपचिपे दिखाई देते हैं। जब खाया जाता है तो उनका अपना सामान्य स्वाद नहीं होता और चबाने के बावजूद ये जस के तस रहते हैं। ऐसे में बताया जा रहा है कि ये प्लास्टिक के चावल हैं, जिससे क्षेत्र में पीडीएस चावल के बारे में भय और आशंका पैदा हो गई है और कई लाभार्थी चिंतित हैं। चावल का उनके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। उन्होंने कहा कि मुझे सूचित किया गया है कि फोर्टिफाइड चावल, जो कि फोर्टिफाइड राइस कर्नेल और सामान्य चावल का मिश्रण है, जनवरी से पीडीएस के तहत फोलिक एसिड, आयरन और विटामिन बी बारह जैसे अतिरिक्त पोषक तत्वों के लिए दिया जा रहा है। पूरा होगा एसबीआई में नौकरी करने का सपना, आने वाली हैं 641 पदों पर vacancy. State Bank of India में नौकरी करना हजारों उम्मीदवारों का सपना होता है। अगर आप भी उन्हीं में से एक हैं तो जान लें कि एसबीआई आपके लिए सुनहरा अवसर लेकर आया है। बता दें कि एसबीआई बैंक में जल्द ही 641 पदों पर नियुक्ति होने वाली है। यह नियुक्ति भारतीय स्टेट बैंक द्वारा आयोजित की जा रही है, जिससे इस पद के लिए आवेदन ऑनलाइन मोड में ही लिया जाएगा। यह आवेदन प्रक्रिया 18 मई 2023 से शुरू किए जाएंगे। आवेदन करने की अंतिम तिथि 7 जून 2023 निर्धारित की गई है, जिसके बाद आवेदन साइट बंद कर दी जाएगी। आवेदन करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जिसके अनुसार आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस पद के लिए आपकी पात्रता मानदंड आयोग द्वारा जल्द ही अपडेट कर दिया जाएगा।
झारखंड के पारा शिक्षकों को मिलेगा होली का तोहफा। झारखंड सरकार ने शिक्षक कर्मियों को जल्द ही तोहफा देने वाली है। झारखंड के इकसठ हजार शिक्षक और कर्मचारियों को ईपीएफ और पेंशन का लाभ मिलेगा। इस प्रस्ताव पर झारखंड के शिक्षा मंत्री ने सोमवार को मंजूरी दे दी है, जिसके बाद वित्त और विधि विभाग को स्वीकृति के लिए भेजा जाएगा। कैबिनेट की मंजूरी के बाद राज्य के शिक्षकों को ईपीएफ और पेंशन का लाभ मिलने लगेगा। दरअसल झारखंड के पारा शिक्षकों के द्वारा कई दिनों से ईपीएफ और पेंशन की मांग की जा रही थी, जिसको लेकर राज्य के शिक्षा मंत्री ने जी हाँ जगन्नाथ महतो ने सोमवार को इस आशय के प्रस्ताव पर अपनी सहमति दे दी है, जिसके बाद अब प्रस्ताव को वित्त और विधि विभाग को भेजा जाएगा। कैबिनेट के मंजूरी के बाद झारखंड के शिक्षकों और कर्मचारियों को इसका फायदा मिलने लगेगा। इसके अंतर्गत ईपीएफ, जी हाँ ईपीएफ के लिए शिक्षकों के मानदेय से बारह फीसदी राशि काटी जाएगी, वहीं सरकार की ओर से तेरह फीसदी राशि दी जाएगी। इस योजना का लाभ देने के लिए सरकार लगभग एक सौ बावन करोड़ रुपए की खर्च करेगी। साथ ही इतनी ही राशि शिक्षकों और कर्मचारियों के मानदेय से काटी जाएगी। देश में कोरोना के बढ़े 28 सक्रिय मामले। देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 28 एक्टिव मामले बढ़े हैं और इनकी संख्या दो हज़ार दो सौ सत्तावन हो गई है। इस बीच देश में पिछले 24 घंटों में 5,976 लोगों का कोविड टीकाकरण किया गया है और अब तक कुल 220 करोड़ तिरसठ लाख सतासी हजार आठ सौ नवासी लोगों को टीका लगाया जा चुका है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से मंगलवार की सुबह जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में 140 मरीज रिकवर हुए हैं। केरल में सबसे अधिक 9 सक्रिय मामले बढ़े हैं, जबकि तेलंगाना में 8, तमिलनाडु में 7, पंजाब में 6, महाराष्ट्र में 3, बिहार, गोवा, गुजरात और लद्दाख में क्रमशः एक-एक मामलों में वृद्धि हुई है। विस्तृत आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना संक्रमण के दर्ज मामलों की संख्या चार करोड़ छियालीस लाख छियासी हजार तीन सौ इकहत्तर और इस बीमारी को मात देने वालों की यानी रिकवर होने वालों की संख्या चार करोड़ इकतालीस लाख तिरपन हजार तीन सौ तैंतालीस है, जबकि मृतकों की संख्या पाँच लाख तीस हजार सात सौ इकहत्तर है।